नमस्कार दोस्तों, क्या राजेश एक्सपोर्ट में निवेश करके गलती हो गई है? क्या राजेश एक्सपोर्ट दोस्तों लगातार जो ये गिरावट दिखा रहा है इसमें क्या करना चाहिए? क्या जो राजेश एक्सपोर्ट में अचानक से गिरावट आई है उसके पीछे का रीज़न क्या है? क्या कोई फंडामेंटल या बिजनेस का रीज़न तो नहीं है? और last but not the least, personally मैं इस स्टॉक में क्या कर रहा हूँ, क्या मैं इसमें निवेशित हूँ नहीं हूँ, अगर था तो क्या निकल गया हूँ, ऐसे बहुत सारे सवाल इस स्टॉक में आ रहे थे दोस्तों। बट देखिए, मैं जैसा कि आपको दिख रहा होगा पिछले कुछ समय से लगातार जो रिजल्ट्स आ रहे हैं उसके ऊपर चर्चा कर रहा हूँ दोस्तों, क्विक एनालिसिस कर रहा हूँ। और जो सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप है, ऐसे ऐसे स्टॉक्स जिसके रिजल्ट तो ख़राब आए हैं लेकिन यहाँ पे बाइंग की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, वो वहाँ पे चर्चा कर रहा हूँ। तो वहाँ पे भी काम पे मैं थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ दोस्तों, इस कारण एक कह सकते हैं प्रॉपर एनालिसिस या बड़े क्वेरीज के वीडियो में नहीं ला पा रहा हूँ दोस्तों। बट रेस्ट एश्योर्ड, जब ये पूरा रिजल्ट का सीज़न जाएगा उसके बाद क्वेश्चन के ऊपर हम आएंगे दोस्तों। और यदि आपको और कोई कोई क्वेश्चन जिसका जल्दी क्वेरी चाहिए तो आप C S investor group member को ज्वाइन कर सकते हैं या उसके बिगिनर को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप comment करेंगे या हाईलाइट होगा, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर ज़रूर दूंगा दोस्तों, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं इसी तरह की वीडियोस बनाता हूं दोस्तों, तो यदि आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाइएगा। तो अब प्रॉपर चर्चा करते हैं कि भाई राजेश एक्सपोर्ट में करना क्या है। देखिए, क्या लास्ट का सवाल सबसे पहले लेंगे, क्या राजेश एक्सपोर्ट में अभी निवेशित हूँ? देखिए, डिस्क्लोजर मैं आपको पहले दे दूं कि मैं या मेरी फैमिली मेम्बर राजेश एक्सपोर्ट में इन्वेस्टेड हो सकते हैं दोस्तों। और इतना ही नहीं, जो Investment है उसके बाद दोस्तों स्टॉक ऑलरेडी मैं उसमें अभी करेंटली जब मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ तो मैं लॉस में हूँ दोस्तों। बट मैं हमेशा इसीलिए कहता हूँ किसी भी स्टॉक में अगर आप निवेश कर रहे हो प्लीज़ उसके पहले तैयारी कीजिए स्टॉक में। देखिए, यहाँ पे ना मैं कोई आप कह सकते हैं लेवल से चर्चा नहीं करूँगा, केवल स्टॉक स्पेसिफिक और ऐसे गिरावट में क्या करना चाहिए और थोड़ा बहुत बाज़ार की चर्चा करने वाला हूँ। तो यदि किसी को लग रहा हो यार प्रवचन होने वाला है तो आप वीडियो छोड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे सवाल बाज़ार को लेकर भी थे, मुझे लगता है इस एक वीडियो में मुझे ज़रूर कवर करनी चाहिए। तो देखिए, ऐसा हमेशा स्टॉक में होता है भाई, आप कोई स्टॉक खरीदे वो नीचे आ गया तो क्या आप उस गिरावट के लिए तैयार थे? बिल्कुल तैयार होंगे। अगर आपने किसी स्टॉक को खरीदा है तो आपको पता होगा कि उसकी कौन सी प्रोज है, क्या कौन सा है। और इवन राजेश एक्सपोर्ट ने तो जब हमने चर्चा की है वहाँ से मेरे ख्याल से पाँच दस परसेंट एक बार भाग भी चुका था, आपको आराम से निकलने का मौका मिला था अगर आप एक बहुत छोटे टर्म के लिए आए थे। बट यदि आपका हॉरिजन थोड़ा सा बड़ा है, आपको रिटर्न थोड़ा ज़्यादा कमाना था, तो ये चीज़ें तो होंगी ही। और देखिए, जैसे ही राजेश एक्सपोर्ट में कुछ अच्छा मोमेंटम देखने को मिला, जो मैं आपको कह रहा हूँ निचले समय थोड़ी तेज़ी आती दिख रही थी, अचानक से इजराइल हमास वॉर आ जाती है।
राजेश एक्सपोर्ट और अन्य एक्सपोर्ट स्टॉक्स में जो एक काफ़ी प्यारा मोमेंटम बना था, क्यों? जो एक इंडिया से लेकर के यूरोप को जोड़ने वाला एक ट्रांसशिपमेंट, जो एक आप कह सकते हैं कॉरिडोर कह सकते हैं, जो बन रही थी, उसको एक बहुत बहुत बड़ा झटका इस अटैक ने दिया था। तो जिस कारण स्टॉक ऊपर बहुत शानदार जाना शुरू कर रहा था, जब एक बहुत अच्छी मोमेंटम बन रही थी, उसी कारण अब आप देख रहे हैं कि एक वीकनेस, एक गिरावट देखने को मिल रही है। तो भाई ये गिरावट, और कई निवेशक इस बात को लेकर भी डरे हैं कि स्टॉक ना 450 के नीचे भी अब ट्रेड कर रहा है। जब मैं वीडियो आपके सामने रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, स्टॉक 450 के भी नीचे ट्रेड कर रहा है, और ये अच्छे साइंस नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर 450 नीचे लगातार स्टॉक ट्रेड कर रहा है तो शायद एक बार स्टॉक 430 टू 400 के आसपास भी आता हुआ को दिखाई दे सकता है, क्योंकि स्टॉक तो गिर ही रहा है, बाजार में भी बड़ी वीकनेस है। देखिए इसराइल, आप कह सकते हैं इसराइल हमास वॉर चल रही है, अब रशिया यूक्रेन वॉर चली रही है, थोड़े समय पहले अर्मेनिया अजरबैजान की वॉर चली रही थी, और एक पूरा का पूरा वर्ल्ड टर्मोइल चल रहा है दोस्तों। तो इस कारण ना, और इतना ही नहीं, कुछ मैं कह रहा था कल ही दोस्तों अमेरिका के कह सकते हैं बयान आता है, वहाँ के जो आप कह सकते हैं बिजनेस, जैसे हमारे आरबीआई है वैसे वहाँ के हेड का, कि भैया इन्फ्लेशन रुक नहीं रही है, और अगर इन्फ्लेशन को रोकना है, मेरे ख्याल से उनका जो नाम जर्मी पॉवेल है, अगर इन्फ्लेशन को रोकना है तो हमें शायद इकोनॉमिक ग्रोथ की तिलांजलि देनी पड़ेगी। और ऐसी जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा डरा रही हैं निवेशकों को। बॉन्ड यील्ड अपने हाईएस्ट में 16-16 साल के हाईएस्ट में कई आप कह सकते हैं पीरियड की बॉन्ड यील्ड्स चल रही हैं, तो ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। प्लस हमास वॉर जो आप कह सकते हैं हमास इसराइल वॉर चल रही है, कहा यह जा रहा है कि भैया अमेरिका लगातार डॉलर छाप रहा है, ठीक है, किसी दिन ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि डॉलर में भी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिले, आज नहीं कुछ समय बाद। तो ये तमाम चीज़ें ना, इट्स नॉट गुड, ये अच्छा नहीं हो रहा है। तो एक वीकनेस का दौर है और आपको समझना पड़ेगा, सिर्फ बात यहाँ राजेश एक्सपोर्ट की नहीं है। आप क्वार्टरली नंबर जो लगातार बार बार देख रहे हैं ना, कहीं पर भी आपको कोई ऐसी ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही होगी कि विच इज़ वाओ. आप एचयूएल के नंबर्स देखें, भाई साहब ग्रोथ गायब है। जो मैं लगातार एचयूएल में कह रहा था कि भाई जो कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी है वो लगातार दिख रही है, क्वार्टर टू के नंबर में भी शायद आपको देखने को मिले और वो साफ झलक रही है। बैंक्स जो देख रहे हैं दोस्तों आप, आप कह सकते हैं कि चाहे H D F C bank हो, कोटक महिंद्रा बैंक हो, वो दबाव में चल रहे हैं, ठीक है। तो तमाम जो नंबर्स निकल के आ रहे हैं दोस्तों, कहीं पे भी कोई एक आप कह सकते हैं कोई अच्छा खासा बूम नहीं दिख रहा। आईटी सेक्टर्स में, आईटी सेक्टर में बड़ी कमजोरी है। हैप्पीएस्ट माइंड के नंबर आए, वहां पे अमेरिका का जो स्लो डाउन है वो आपको साफ विजिबल दिखेगा। उसमें कंपनियां अपनी ग्रोथ गाइडेंस लगातार कम कर रही हैं। आप कह सकते हैं L N T technologies, L N T I, L T I Mindtree, हैप्पीएस्ट माइंड, हर कोई ग्रोथ गाइडेंस को लगातार कम कर रहा है, कोई कोई तो आधा कर दे रहा है दोस्तों। तो बात और विजन साहब है दोस्तों कि चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हैं, ठीक है। तो इसका असर सिर्फ यहाँ पे नहीं, अन्य बाज़ारों में भी आपको अन्य स्टॉक्स में भी देखने को मिलेगा। बट ऑन द स्पेसिफिक, क्योंकि ब्रॉडर वे में चर्चा करनी ज़रूरी थी दोस्तों, बहुत सारे सवाल इसके में भी आते हैं। लेकिन क्या राजेश एक्सपोर्ट का इसका नेगेटिव असर कहाँ तक बढ़ेगा, देखिए कोई नहीं बता सकता। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ, कोई भी आपके स्टॉक्स का एक्सपोजर किसी भी स्टॉक में आपके पोर्टफोलियो कोई बहुत बड़ा हिस्सा नहीं होना चाहिए। कई निवेशक, और मैं ये सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में लगातार चर्चा करता हूँ कि भैया हर पोर्टफोलियो में कुछ एक हाई रिस्क स्टॉक होते हैं, कोई कॉफ़ी कैन पोर्टफोलियो। कई लोग कहते हैं कि भाई एच निवेश करने का क्या मतलब है, एच डी एफ सी बैंक में निवेश करने का क्या मतलब है, ये तो ऑलरेडी भागे हुए हैं। जी हाँ, बिल्कुल भागे हुए हैं, बट ये वही स्टॉक है, जब इस तरह की गिरावट हो तब आपको खरीदारी करनी चाहिए। भैया Kotak Mahindra bank top management issues के कारण, उसमें कुछ की टॉप मैनेजमेंट किसको मिलेगी, उसके कारण दोस्तों प्री कोविड लेवल के भी नीचे की वैल्यूएशन में ट्रेड कर रहा है कोटक महिंद्रा बैंक, ठीक है। तो क्या इन स्टॉक को लेना सही नहीं रहेगा? हाँ, अगर आप इकट्ठा हो एक साथ बहुत सारा स्टॉक ले लेंगे तो सही नहीं रहेगा। आपको इस प्रकार की गिरावट में एक्यूमुलेशन करना चाहिए। एच यू एल बिल्कुल कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी उसमें दिख रही है, बट जिस तरह की उसमें बड़ी गिरावट हो धीरे धीरे एक्यूमुलेट करें, ठीक है। कई लोग ये कहते हैं कि भाई एच यू एल में आप बोलते थे खरीदारी करें, लेकिन भाई मैंने तो ज्योति लैब्स में भी बोला था खरीदारी करने, कितने लोगों ने की 180, 190, यहाँ लगातार ज्योति लैब्स में लगातार चर्चा होती कि भैया खरीदें, इट्स अ ग्रेट स्टॉक, ठीक है। वहाँ से स्टॉक कहाँ भाग गया किसी को नहीं पता। ये सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में हमने लगातार बात कही थी, क्योंकि देखिए वहाँ पर चर्चा करना इसलिए सही रहता है क्योंकि मैं हर एक चीज़ वहाँ बता सकता हूँ कि भैया क्या प्रोज है क्या कौन सा है, और अगर आपको कोई क्वेरी आती है तो आप वहाँ पूछ सकते हैं, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर जो अच्छे स्टॉक्स हैं उसी के ऊपर मैं चर्चा करता हूँ दोस्तों। तो राजेश एक्सपोर्ट में बता दूँ आपको कि भैया ऐसा कुछ नहीं हो गया है जो बहुत ज़्यादा निगेटिव हो, ठीक है। ये जो इन्हें झटका लगा है सिर्फ राजेश एक्सपोर्ट्स को नहीं, तमाम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड स्टॉक्स को, जो ये वॉर चल रही है दोस्तों, और जो एक काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट हो सकता था वो शायद अब ना हो, तो इसका डर साफ-साफ दिख रहा है दोस्तों। और ओवरऑल बाजार में भी बड़ी कमजोरी है। तो एज अ इन्वेस्टर इस समय आपको क्या करना चाहिए, प्लीज़ अपना पेशेंस रखें। ये वक्त बहुत ज़्यादा सीखने का होता है दोस्तों कि ऐसे में हड़बड़ा के ना ही बहुत ज़्यादा सेल करना है, ना ही बहुत ज़्यादा बाय करना है। जी हाँ, बाय भी हड़बड़ा के बहुत ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि बाज़ार कहाँ जा कर के रुके गिरावट में, ये जो तमाम सिनेरियोज बन रहे हैं, ये कितनी ज़्यादा और भी भयावह स्थिति बन सकती है किसी को नहीं पता। इसीलिए कभी भी स्टॉक खरीदें प्रपोर्शनेट में खरीदें, रिस्क प्रोफाइल को आप समझें अपना। और इतना ही नहीं दोस्तों, किसी भी स्टॉक में खरीदारी करने से पहले उसके ऊपर पढ़ाई करें। खरीदने के बाद सोच रहे अरे भाई दस रुपये ऊपर चला जाएगा, पंद्रह रुपये ऊपर चला जाएगा, हम खरीद लेंगे उसके बाद। बट हड़बड़ी में अगर स्टॉक गिरता है तो हम फिर हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं दोस्तों। सो प्लीज़ ये तमाम चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा और ये जो सिनेरियो बन रहे हैं ये पहली बार नहीं बन रहा है। बाजार का तो चाल ही है ना दोस्तों, ऊपर जाएगा नीचे आएगा, नीचे आएगा ऊपर जाएगा, कभी-कभी नीचे जाके और नीचे जा करके ज़्यादा समय तक वो कंसोलिडेट करेगा। तो यही समय होता है आपके पेशेंस टेस्ट का, ठीक है। सो एज अ इन्वेस्टर ऐसे मौक़ों में आपके पास लिस्ट होनी चाहिए अच्छे स्टॉक्स की, ताकि जहां अगर गिरावट हो तो आप वहां पर खरीदारी कर सकें दोस्तों। सो एज अ इन्वेस्टर मैं आपको बता दूं, राजेश एक्सपोर्ट में मुझे कोई भी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा निगेटिविटी नहीं दिखती। अगर आपको कुछ चीज़ें पता हुई हैं प्लीज़ comment बॉक्स में बताइएगा। कुछ चीज़ें लोगों ने कही थी बट उसका मुझे कहीं प्रमाण नहीं मिला दोस्तों, तो उसकी चर्चा मैं करूंगा नहीं। आपके क्या व्यूज़ हैं राजेश एक्सपोर्ट में या बाज़ार को लेकर के, प्लीज़ comment बॉक्स में बताइएगा। आप यहाँ तक जुड़े रहे, अपना कीमती समय दिया, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।